Hello friends, welcome back to the channel. मैं हूं आशीष और स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज बहुत बड़ी न्यूज है, यहाँ पर ईरान ने जो है वो इजराइल के ऊपर हमला कर दिया है। ठीक है, ईरान और इजराइल का जो वॉर है वो स्टार्ट हो चुका है और इसका क्या असर पड़ेगा पूरे stock market में, ओवरऑल ग्लोबली और इंडियन stock market में, आज हम डिटेल्स में इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो यहाँ पर पहले भी ऐसी चीजें हो चुकी है। ठीक है, 2022 में जब रशिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया था तब भी हम लोग 18% के क्रैश में गए थे। इंडियन मार्केट जो है nifty वाइज में बता रहा हूँ, 18% तक का क्रैश किया था। उसके बाद इसराइल और फिलिस्तीन का जो हुआ था वॉर सिचुएशन, हमास और इसराइल का, हमास ने जो अटैक किया था इसराइल के ऊपर, उसके बाद जो हम लोग क्रैश किए थे वो भी करीब करीब 6 से 7% के आसपास का क्रैश था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, वॉर सिचुएशन के बाद क्या हुआ, अब वो वॉर जो होती है वो किसी के लिए अच्छी नहीं होती, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को एक अपॉर्चुनिटी के रूप में वॉर सिचुएशन को देखना चाहिए। जो भी आपकी करंट पोजीशन होगी, ठीक है, उसको आप स्क्वायर अप कर सकते हो यहाँ पर, और नई पोजीशन, नए लेवल्स जो है, अगर आपकी पुरानी पोजीशन है स्टॉक के अंदर तो वहां पर आप उस पोजीशंस को अगर लॉसेस में जा रही है तो तुरंत ही उसको स्क्वायर ऑफ करके वेट कर सकते हो यहाँ पर कि आपको स्टॉक्स जो है वो बेहतर क्वालिटी के स्टॉक्स अच्छे प्राइस पर मिले, डिस्काउंटेड प्राइस पर मिल सकते हैं यहाँ पर। इस बात के बारे में आप लोग जरूर सोचना। तो शॉपिंग का टाइम जो है वो मंडे के दिन आ सकता है। आप लोगों को 2 से 3 दिन का वेट करना है, तुरंत यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है आप लोगों को। अगर हम लोग बात करें ईरान और इसराइल के वॉर सिचुएशन की, तो nifty यहाँ पर कितना गिर सकता है। यूएस मार्केट ऑलरेडी करीब करीब 5% का फॉल जो है वो ऑल टाइम हाई से अपने दिखा चुका है, गिर चुका है। और यहाँ पर अगर हम लोग बात करें इंडियन मार्केट की, तो इंडियन मार्केट में जब भी ये वॉर सिचुएशन आया था इसराइल और फिलिस्तीन का, हमास का, उस टाइम पर हम लोग करीब करीब 5 से 6% के आसपास की गिरावट हम लोगों ने दिखाई थी। और उसके बाद जो रिकवरी आई थी वो आप चार्ट में देख सकते हो, करीब करीब 17% के आसपास की रिकवरी हम लोगों ने देखी। ऐसा ही कुछ हुआ था जब रशिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया था, हम लोग ऊपर से करीब करीब 17 से 18% की गिरावट में आ चुके थे और उसके बाद जो है हम लोगों ने ऑल टाइम हाई जो है वो टच किया था। <clears throat> ठीक है, अभी भी वो सिचुएशन हो सकता है। यहाँ पर मैं प्रिडिक्ट करके चल रहा हूँ कि nifty जो है वो कम से कम 6 से 7% 8% तक की गिरेगी, यानी 21,000 का लेवल जो है वो हमें देखने के लिए मिल सकता है। 21,000 के आसपास हम लोग आ सकते हैं, 100-200 पॉइंट ऊपर मान करके चलना। वहां पर चार्ट में आप लोग देख सकते हो किस तरीके से मैंने यहाँ पर दिखाया है। तो इतना क्राइसिस जो है वो आ सकता है। अब बड़ा क्राइसिस जो है वो 18 से 20% का कब आएगा? अब यहाँ पर बात हो रही है इसराइल और ईरान के बीच की लड़ाई की। अगर ये वॉर बड़ा होने को आया तो यहाँ पर अगर अमेरिका यहाँ पर कूद जाता है और 2-3 कंट्रीज जो है अमेरिका जो है इस वॉर में जुड़ जाता है एक्टिवली, ठीक है, इसराइल, अमेरिका और आपका ईरान, और उसके साथ अगर एक दो कंट्रीज और यहाँ पर पार्टिसिपेट करती है तो ये वॉर सिचुएशन जो है वो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। और इस कंडीशन में हमारे इंडियन इलेक्शंस भी आने वाले हैं, तो इंडियन इलेक्शंस नेक्स्ट मंथ से आपको दिखने लग जाएगा कि इलेक्शन का रिजल्ट क्या आता है क्या नहीं आता है, वो समझ में आ जाएगा। और इस सिचुएशन में अगर वॉर स्टार्ट हो गई, बहुत बड़ी 2-3 देशों के अंदर वॉर स्टार्ट हो गई, तो nifty क्रैश करना तय है करीब करीब 20% के आसपास, क्योंकि सारे ही स्टॉक अगर हम लोग देखें तो ओवरबॉट जोन में जा चुके हैं। अगर यूएस मार्केट की हम लोग बात करें तो यूएस मार्केट के भी स्टॉक्स जो है वो बहुत ज्यादा, स्क्रीन पर आप देख सकते हो, बहुत ज्यादा गिरावट उनमें आ चुकी है। कई कई स्टॉक तो 5 से 6% तक भी गिर चुके हैं। और ओवरऑल अगर बात करें तो एक क्रैश जो है वो यूएस मार्केट और इंडियन मार्केट के अंदर आ सकता है ग्लोबल कॉन्सिक्वेंसेस की वजह से। तो ये सारा सिचुएशन आपको मौका देता है, क्योंकि पहले भी वर्ल्ड वॉर 2 हो चुका है, ठीक है। हम लोगों को वर्ल्ड वॉर 2 में भी एक सिचुएशन ध्यान में रखनी चाहिए कि जब वर्ल्ड वॉर 2 स्टार्ट हुआ था तब हम लोगों को मार्केट जो है वो सारे देशों के पूरे वर्ल्ड के मार्केट जो है वो क्रैश हो चुके थे, और उसके बाद वर्ल्ड वॉर 2 जो है वो चल रहा था और मार्केट होल्ड हो चुका था, मार्केट को पूरी तरीके से बंद कर दिया था। और यहाँ पर जब मार्केट खुले तो मार्केट ने ऊपर की तरफ रैली करना स्टार्ट कर दिया, हालांकि वर्ल्ड वॉर 2 खत्म नहीं हुआ था। तो ये सिचुएशंस जो है वो आती रहती है मार्केट के अंदर, और ऐसी ही सिचुएशंस में अब आप अगर थिंकिंग करें कि कोरोना के टाइम पे क्या हुआ था, कोरोना में मार्केट सडनली क्रैश किया, करीब करीब इंडेक्स हमारा 30 से 40% के आसपास करेक्ट कर दिया, स्टॉक जो है वो 50-50%, 60-60% स्टॉक गिर चुके थे। और उसके बाद क्या हुआ, साल दो साल के अंदर फिर से हम लोग रिकवरी करके उससे भी ज्यादा कई गुना, 10 से 20 गुना कई कई स्टॉक्स ने रिटर्न दिए हैं। nifty ने भी उससे ज्यादा का गुना का रिटर्न दिया है। ऑलमोस्ट 7,000 की nifty, 8,000 की nifty अभी हम लोग 22,000 23,000 के आसपास देख पा रहे हैं। तो ये सिचुएशन हमेशा मौका लेकर के आती है। ये सिचुएशन वॉर जो है वो हमेशा चलने नहीं वाला है, यहाँ पर वॉर होगा और उसके बाद जो है वो समझौता भी हो जाता है। तो इस तरीके के सिचुएशन में वॉर जब भी आता है, पैनिक सिनारियो में जो स्टॉक गिरते हैं, आपको उनमें जो स्टॉक अच्छी क्वालिटी के है, आज संडे है, आज आप अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स में रिसर्च करना स्टार्ट कर दो। और अगर आपको अच्छी क्वालिटी के स्टॉक जो है वो चुनना नहीं आता तो मैं कुछ स्टॉक्स के एनालिसिस जो है वीडियो जो है वो प्रोवाइड करता हूँ अपने अनदर चैनल के ऊपर।
वहां पर जाकर के आप उसको देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो उसका लिंक मिलेगा। दूसरे चैनल, इस चैनल मेन चैनल के नीचे भी आपको उसका मनी टॉक्स करके एक चैनल है, मेरा ही है, उसमें मैं स्टॉक्स का एनालिसिस आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो वहां पर आपको दिख जाएगा कि कौन से कौन से स्टॉक्स मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, ठीक है। स्मॉल कैप मिड कैप में बहुत अच्छी गिरावट होगी, उन स्टॉक्स के अंदर आप बाइंग कर सकते हो। अगर आपके स्टॉक्स अभी की पोजीशन लॉसेस में जा रही होगी तो उसको आप कट कर सकते हो और नेक्स्ट लेवल पर आप, नीचे के लेवल पर आप स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हो। और इन्वेस्टमेंट करने के बाद यही इन्वेस्टमेंट आपकी साल दो साल बाद आप देखोगे <clears throat> करीब करीब 2 से 3 गुना हो जाती है। तो पैसा डबल ट्रिपल करने का यहाँ पर मौका होता है। ये जो वॉर सिचुएशन है ये इन्वेस्टर्स के लिए बहुत अच्छी होती है। ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी भी यहाँ पर आ सकती है। आपके जो पोजीशंस है वो आप रिवर्स कर सकते हो, जो भी बाइंग की पोजीशंस होगी वो रिवर्स कर सकते हो। एक क्रैश तो आना तय है, पैनिक सिचुएशन हो चुका है मार्केट के अंदर। हो सकता है हम लोग 150 से 200 पॉइंट के आसपास का गैप डाउन ओपन करें, ठीक है। तो ऐसे में कोई भी स्टॉक्स अगर लॉस में जा रहा है तो उसको ये मत सोच लेना कि हाँ ये मेरा लॉन्ग टर्म है। नहीं, लॉन्ग टर्म नहीं होता। आप उससे भी बेटर प्राइस में, अगर आपने 100 रुपए में कोई चीज बाय की होगी और वो अगर 90 रुपए 80 रुपए जा रही होगी तो उसको कट कर दो, स्टॉप लॉस अपना बुक कर दो। हो सकता है वो स्टॉक आपको 70 से 60 रुपए में, 50 रुपए में भी मिल जाए। तो ये सिचुएशन इस तरीके की होती है। Never average a losing position, अपने लूजिंग पोजीशन को वहीं पर कट कर दो और आपको नए लेवल्स मिलने वाले हैं, नया पोजीशन जो है वो नीचे की तरफ आपको स्टॉक्स में मिलने वाला है। ये टाइम है आपको एनालिसिस करने का। 1 से 2 दिन आप एनालिसिस कर लो और अगर ये सब कुछ सीखना है आपको तो ऊपर कम्युनिटी बैचेस का नंबर चल रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं कम्युनिटी बैचेस का नंबर डाल दूंगा, आप मुझसे stock market सीख सकते हो, ठीक है। और मेरे वीडियोस देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो आप सीखते रहोगे कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनीज को कैसे निकाला जाता है, उनमें एनालिसिस कैसे किया जाता है, उनको कब बाय किया जाता है। तो शॉपिंग का टाइम जो है वो आने वाला है, मार्केट से भागने का टाइम नहीं है, मार्केट में आपका पैसा लाने का टाइम है। जब भी आपको मार्केट क्रैश करता हुआ दिखाई दे, 1-2 दिन आप वेट करना, ठीक है, बॉटम लगे RSI लगा लो, ठीक है। और ये सब कुछ अगर सीन आपको दिखाई दे रहा है कि हाँ अब यहाँ पर ये फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी अच्छी खासी गिर चुकी है, दैट टू कहने 10 से 15-20% के आसपास की गिरावट हो चुकी है, 30% के आसपास की गिरावट हो चुकी है, तो वहां पर आप अपनी पोजीशन बाइंग की कुछ कुछ क्वांटिटी ऐड करना स्टार्ट कर सकते हो। और जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे आप अपनी क्वांटिटी बढ़ाते जाओगे, जैसे जैसे नीचे जाएगा आप अपनी क्वांटिटी को नहीं बढ़ाओगे। एवरेज नहीं करना है हम लोगों को, पिरामिडिंग करना है, ऊपर के लेवल पर बाय करना है, ठीक है।
तो इसी तरीके से सीखते रहिए, डरना बिल्कुल भी नहीं है हम लोगों को, और इमीडिएटली कोई भी पोजीशंस को बाय नहीं करना है, उसको पहले वॉर सिचुएशन को पहले डिस्काउंट हो जाने दीजिए। 2 से 3 दिन 4 दिन के अंदर वो वॉर सिचुएशन हम लोगों को पता चल जाएगा कि कितना सीवियर है, कितना सीरियस है, कितना बड़ा बन सकता है। फिर हम लोग जाकर के मार्केट के अंदर एंट्री करेंगे। तब तक आप लोग अपने कैश की पोजीशन होल्ड करना, ठीक है, अपना जो भी कैश होगा उसको होल्ड करना, और कैश ऐड कर सकते हो तो कर लेना, ठीक है, लेकिन स्टॉक्स के अंदर ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग करना मना है, ठीक है। <clears throat> इस तरीके से आपको मैं अपना नॉलेज जो है वो शेयर करता रहता हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना और अपने बाकी दोस्तों के साथ भी ये वीडियो को शेयर कर देना ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल जाए कि हाँ ऐसी सिचुएशंस आती है तो ये मौका होता है इन्वेस्टर के लिए। और अच्छा खासा अपना अमाउंट इन्वेस्ट करके आप अपने कैपिटल को डबल ट्रिपल भी कर सकते हो इवन, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा मौका होता है, इसके अंदर option trading मत करो, ठीक है। हाँ, आप पुट बाय कर सकते हो, देख सकते हो, स्कैल्पिंग कर सकते हो, लेकिन बहुत ज्यादा ऑप्शन से बाइंग करके उस पैसे को लॉस मत कर देना, क्योंकि क्या होता है कि एक तरफ से मार्केट गिरता है, then again recover करता है, then again fall करता है, आप समझ नहीं पाओगे नए हो तो मार्केट के अंदर। उससे अच्छा है ऑप्शन से थोड़ा दूर रहो, जो भी पैसा है वो अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स में नीचे की तरफ मिले तो बाइंग करके उसको होल्ड करो, वही पैसा आपका 2 गुना 3 गुना हो सकता है, प्रोबेबिलिटी हाइयर होती है ऐसे गिरावट में अगर बाइंग करते हो आप तो। चलिए मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।